राम राम। हमारे भारतीय घरों में पूजा पाठ किया जाता है। पूजा पाठ करने की अनेक विधियां हैं जिसको हम अपनाकर और उनका ध्यान रखकर अपने देवता को प्रसन्न करके उनकी भक्ति में डूबे रहते हैं। लेकिन पूजा पाठ की भी कुछ विधियां हैं जो आप अपने घर में मंदिर बनाते हैं सबसे पहले उसके बारे में। तो आज उसी कड़ी में थोड़ी सी बातें आपसे करूंगा जो मुख्य तौर पर आपके इस भक्ति को और भी बढ़िया करने में सहायक होगी। तो जब भी आप अपने घर में मंदिर बनाएं, कोशिश करें कि आप अपना मंदिर घर के ईशान कोण में बनाएं, ठीक है। और दूसरी बात, आप घर में जो मूर्ति रखें कम से कम वो छह इंच से कम हो, ऐसा माना गया है। छह इंच से बड़ी मूर्ति लाल किताब के अनुसार आपके घर में नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। इसके अलावा अगर आप मूर्ति की बजाय चित्र अपने देवी देवता या गुरु महाराज का लगाकर पूजा करते हैं तो वो श्रेष्ठ है। इसके अलावा अगर आप और किसी तरह की मूर्तियां अपने घर में रखते हैं, जैसे कि तांबे की हो गई या सिल्वर की हो गई, वो खोखली नहीं होनी चाहिए, वो पूरी सॉलिड मूर्ति होनी चाहिए। खोखली मूर्ति राहु के साथ संबंध करती है, क्योंकि हमारा पूजा पाठ बृहस्पति के साथ जुड़ता है और बृहस्पति हमारी किस्मत है और देव कृपा है। तो जब खोखली मूर्तियां हम घर में रख के या पीओपी की मूर्तियां घर में रख के पूजा पाठ करते हैं तो उस पे राहु का प्रभाव आ जाता है, तो इसलिए ये ध्यान रखें। और अगर संभव हो तो मंत्र जाप करें, वो ज्यादा बेटर है, और कल्पना देवता की मन में रखें, ठीक है। तो और साथ में ये ध्यान रखें, घर में आपने जहां पर भी मंदिर बनाया हो ना, उसकी मंदिर के ऊपर जो छत पड़ती है वहां कभी भी आप पांव लेकर ना चले, है ना, क्योंकि ऐसा करने से हमें दोष लगता है। मंदिरों में हर धर्म में, हर धर्म ने इस चीज को अपनाया है कि अपने देवता को वो जहां पर रखते हैं उसके ऊपर ऐसा गुंबद बना देते हैं, ताकि, या फिर गोल आकार का होता है, ताकि उसके ऊपर कोई पैर लेके ना चल सके कि हमारे देवता का अपमान ना हो। तो यही एक वजह है कि हम अपने पांव लेके घर में जहां पर मंदिर बनाया उसके ऊपर कभी ना चले। तो इन बातों का, छोटी-छोटी बातों का अगर आप ध्यान रख के चलते हैं, है ना, अगर आप मूर्ति छह इंच से कम रखते हैं, और सबसे श्रेष्ठ मूर्ति आपको कहूं मिट्टी की रहेगी, मिट्टी की, शुद्ध मिट्टी की, कुम्हार से लें, ठीक है ना, वो बढ़िया रहेगी। बाकी खोखली मूर्ति ना हो, है ना, चित्र हो वो भी चलेंगे, बहुत बढ़िया। और कभी भी अपने घर में बनाए हुए मंदिर के ऊपर पैर लेके ना चलें, और घर में तामसिक आदतें ना अपनाएं, नॉन वेज, ड्रिंक और ऐसी चीजें या तामसिक वाणी का प्रयोग ना करें। और देवी देवता का ध्यान पूरा रखें। जब भी आप कहीं जाएं तो ध्यान रखें कि देवी देवता पीछे से आपकी पूजा पाठ की प्रतीक्षा में है, तो ये ध्यान रखना है आपने, क्योंकि पूजा पाठ अगर घर में करना है तो इसके नियम है। तो घर में किसी ना किसी की ऐसी आपको ड्यूटी लगानी चाहिए कि वह देवता का पूरा ध्यान रखे, है ना। तो ये बातें अगर आप ध्यान रख के चलते हैं तो आपके बृहस्पति ग्रह ठीक हो जाते हैं और पूजा पाठ का कभी भी आपको किसी तरह का भी कोई हानि नहीं होती। नहीं तो कई बार जाने अनजाने हम भूलवश ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिससे हमारे पूजा पाठ के द्वारा ही हमारे बृहस्पति ग्रह खराब हो जाते हैं। तो बृहस्पति ग्रह kundli में सबसे ज्यादा मजबूत कहा गया है तब होता है जब हम नियमों के द्वारा अपने उस ग्रह को अच्छा रखने की कोशिश करें। तो इसी दृष्टिकोण से ये वीडियो बनाया गया था। आशा करता हूं ये वीडियो आपके काम आए। जय माता दी।